Hi guys, I hope you are doing great. हम लोग बात कर रहे हैं हमारे Daily Current Affairs सेशन की, जो सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है हमारे दोनों चैनल्स पिनेकल और Frontier IAS पर। आज की तारीख है 19 अप्रैल 2022। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स Frontier IAS और S S G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि 2026 राष्ट्रमंडल खेलों की मेजबानी कौन सा देश करेगा? करेक्ट आंसर था इसका ऑस्ट्रेलिया। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि मार्च 2022 के लिए पुरुषों के ICC player of the month किसे चुना गया है? करेक्ट आंसर था इसका बाबर आजम। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन देख लो आज के सेशन के लिए। प्रतिष्ठित सर रिचर्ड हेडली पदक 2022 किसने जीता है? करेक्ट आंसर है इसका option number C, Tim Southee. Details देख लो। तो न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम के तेज गेंदबाज टिम साउदी को सर रिचर्ड हेडली पदक से नवाजा गया, जो कैलेंडर वर्ष में शानदार प्रदर्शन करने के लिए देश के सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर को दिया जाता है। टिम साउदी 2021-22 सीजन में न्यूजीलैंड के लिए प्रमुख विकेट लेने वाले गेंदबाज थे, जिन्होंने 23.88 की औसत से 36 टेस्ट विकेट लिए। इसमें भारत के खिलाफ आईसीसी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल में पाँच विकेट शामिल है जो न्यूजीलैंड ने जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, विश्व विरासत दिवस कब मनाया जाता है? करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी, 18 अप्रैल। डिटेल्स देख लो। तो स्मारकों और स्थलों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस, जिसे विश्व विरासत दिवस के रूप में भी जाना जाता है, प्रतिवर्ष 18 अप्रैल को मनाया जाता है। इस दिन का उद्देश्य समृद्ध सांस्कृतिक विरासत और उनकी रक्षा संरक्षण के लिए आवश्यक प्रयासों के बारे में जागरूकता को बढ़ावा देना है। 1982 में इकोमॉस द्वारा इस दिन का प्रस्ताव दिया गया था और यूनेस्को के आम सम्मेलन ने इसकी मंजूरी दी थी। 2022 के लिए थीम है विरासत और जलवायु, that is heritage and climate. Next question देखो, the boy who wrote a constitution शीर्षक से बच्चों की पुस्तक किसने लिखी है? करेक्ट आंसर है इसका option number C, Rajesh Talwar. Details देख लो। तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर की 131वीं जयंती के अवसर पर जारी एक नई पुस्तक the boy who wrote a constitution Bharat के पहले कानून मंत्री के चुनौतीपूर्ण बचपन और बड़े होने के वर्षों के बारे में बच्चों को सूचित करने का प्रयास करती है। तथ्य आधारित नाटक that is fact based drama बड़े पैमाने पर उनके बचपन की यादों पर आधारित प्रसिद्ध नाटककार और लेखक राजेश तलवार द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, त्रिशक्ति कोर ने एक्स कृपान शक्ति अभ्यास किस राज्य में आयोजित किया गया है? करेक्ट आंसर इसका option number D, Paschim Bengal. Details देख लो। तो त्रिशक्ति कोर ने सिलीगुड़ी वेस्ट बंगाल के पास तिस्ता फील्ड फायरिंग रेंज में एक एकीकृत अग्निशक्ति अभ्यास that is integrated fire power exercise X Kripan Shakti का आयोजन किया। इसका उद्देश्य एक एकीकृत लड़ाई लड़ने के लिए भारतीय सेना और केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों की क्षमताओं को व्यवस्थित और समन्वयित करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। नेपच्यून मिसाइल प्रणाली जो आजकल खबरों में है, किस देश से संबंधित है? करेक्ट आंसर इसका option number D, Ukraine. Details देख लो। तो रूसी रक्षा मंत्रालय का काला सागर बेड़े का प्रमुख पोत मोस्कवा अपनी स्थिरता खोने के बाद डूब गया। यूक्रेन ने कहा कि यह नेपच्यून एंटीशिप क्रूज मिसाइलों का उपयोग करके एक नियोजित हमला था। नेपच्यून मिसाइल प्रणाली को 2021 में यूक्रेनी बलों में शामिल किया गया था और 2014 में क्रीमिया के कब्जे के बाद से यूक्रेन के तटीय क्षेत्रों के लिए रूसी खतरा तेजी से बढ़ रहा था। ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेपच्यून एक तटीय जहाज रोधी क्रूज मिसाइल है जो 300 किलोमीटर की सीमा में नौसैनिक जहाजों को नष्ट करने में सक्षम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। पीएम मोदी ने किस राज्य में हनुमान जी चारधाम परियोजना के तहत भगवान हनुमान जी की 108 फीट की प्रतिमा का अनावरण किया है? करेक्ट आंसर है इसका option number C, Gujarat. Important question है, डिटेल्स देख लो। तो भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हनुमान जयंती के अवसर पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बापू केशवानंद जी के आश्रम में गुजरात के मोरबी में भगवान हनुमान जी के 108 फीट की प्रतिमा का अनावरण किया है। ये पॉइंट्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है। सिंपल टर्म्स में बात करें तो हनुमान जी चारधाम प्रोजेक्ट का टोटल पॉइंट है कि हनुमान जी का स्टैचू पूरी कंट्री में चार डायरेक्शन में लगाया जाए। हनुमान जी का पहला स्टैचू 2010 में हिमाचल प्रदेश के शिमला में उत्तर में किया गया था। मोरबी गुजरात का स्टैचू सेकंड है। तीसरी प्रतिमा दक्षिण में तमिलनाडु के रामेश्वरम में स्थापित की जाएगी। इसी तरह पश्चिम बंगाल में अंतिम प्रतिमा स्थापित की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, वेदांत माधवन किस खेल से जुड़े हैं? करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, तैराकी। डिटेल्स देख लो। तो डेनमार्क के कोपनहेगन में डेनमार्क ओपन स्विमिंग मीट में शीर्ष भारतीय तैराक साजन प्रकाश ने पुरुषों की 200 मीटर बटरफ्लाई का स्वर्ण और वेदांत माधवन ने पुरुषों की 1500 मीटर फ्री स्टाइल स्पर्धा में रजत पदक जीता। इस साल अपनी पहली अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता में भाग लेते हुए साजन प्रकाश ने स्वर्ण हासिल किया। अभिनेता आर माधवन के बेटे वेदांत माधवन ने दूसरा स्थान हासिल किया। उन्होंने मार्च 2021 में लातविया ओपन में कांस्य पदक जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, 2023 एफआईएच पुरुष हॉकी विश्व कप किस शहर में आयोजित किया जाएगा? करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी, दोनों बी और सी, दैट इज राउरकेला और भुवनेश्वर। डिटेल्स देख लो। तो ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने भुवनेश्वर और राउरकेला शहरों में होने वाले 2023 एफआईएच पुरुष हॉकी विश्व कप के लोगों का अनावरण किया। चार साल में एक बार होने वाला टूर्नामेंट 13 से उनतीस जनवरी तक निर्धारित है। हॉकी इंडिया और उसका आधिकारिक साझेदार ओडिशा 2018 के बाद देश में लगातार दूसरी बार इस बड़े टूर्नामेंट की मेजबानी करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। इनोवेशन जनरल सेंट्रल श्रेणी के तहत लोक प्रशासन 2020 में उत्कृष्टता के लिए पीएम पुरस्कार के लिए किस योजना का चयन किया गया है? करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी, उड़ान योजना। डिटेल्स देख लो। तो नवाचार सामान्य केंद्र के तहत लोक प्रशासन उत्कृष्टता के लिए पीएम पुरस्कार 2020 के लिए उड़ान योजना का चयन किया गया। यह पुरस्कार सिविल सेवा दिवस यानी 21 अप्रैल को दिया जाएगा। उड़ान एक क्षेत्रीय कनेक्टिविटी योजना है जिसका उद्देश्य अंतिम मील कनेक्टिविटी प्रदान करना है। इसे 2016 में लॉन्च किया गया था। पांच वर्षों में 415 उड़ान मार्गों ने 66 अंडरसर्व्ड और अनारक्षित हवाई अड्डों को जोड़ा है। मंत्रालय वर्ष 2026 तक उड़ान आरसीएस योजना के तहत 1000 नए मार्गों के साथ भारत में 2024 तक 100 नए हवाई अड्डों के निर्माण की योजना बना रहा है। लास्ट क्वेश्चन देख लो आज के सेशन के लिए। विश्व हीमोफीलिया दिवस कब मनाया जाता है? करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, 17 अप्रैल। डिटेल्स देख लो। तो विश्व हीमोफीलिया दिवस हर साल 17 अप्रैल को विश्व स्तर पर मनाया जाता है। यह दिन हीमोफीलिया और अन्य ब्लीडिंग डिसऑर्डर्स के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। वर्ल्ड फेडरेशन ऑफ हीमोफीलिया के संस्थापक फ्रैंक स्कैनेबल के जन्मदिन के सम्मान में तारीख का चयन किया गया था। इस वर्ष के लिए थीम है access for all, partnership, policy progress, engaging your government, integrating inherited bleeding disorders into national policy. Quickly discuss कर लेते हैं आज के सेशन की समरी को। तो 2022 के लिए सर रिचर्ड हेडली मेडल जीता है टिम साउदी ने। वर्ल्ड हेरिटेज डे 18 अप्रैल को मनाया जाता है। The boy who wrote a constitution Rajesh Talwar ने लिखी है। एक्सरसाइज कृपान शक्ति वेस्ट बंगाल में आयोजित किया गया। नेपच्यून मिसाइल सिस्टम यूक्रेन से बिलोंग करता है। लॉर्ड हनुमान जी के 108 फीट स्टैचू का अनावरण गुजरात में किया गया। वेदांत माधवन स्विमिंग से जुड़े हुए हैं। 2023 FIH men's hockey world cup Bhubaneswar और राउरकेला में आयोजित किया जाएगा।
इनोवेशन जनरल सेंट्रल कैटेगरी में पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन 2020 में उड़ान स्कीम को चुना गया है और वर्ल्ड हीमोफीलिया डे 17 अप्रैल को मनाया जाता है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, the boy who wrote a constitution बच्चों की पुस्तक किसने लिखी है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, विश्व हीमोफीलिया दिवस कब मनाया जाता है? दोनों क्वेश्चंस का आंसर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much. I will see you in my next session.